नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका एक बार फिर से सच न्यूज़ नेटवर्क पे और मैं आपके साथ बोनी। दर्शकों, सच न्यूज़ नेटवर्क का एक इनिशिएटिव है जिसके चलते जम्मू कश्मीर के हमारे जो कलाकार हैं, हमारे जो आर्टिस्ट हैं, जो कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर को इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे रिप्रेजेंट करते हैं और जम्मू कश्मीर को और जम्मू कश्मीर का नाम जो है वो कहीं ना कहीं आगे लेकर जा रहे हैं और उनसे हम आपको रूबरू कराते हैं। उनकी लाइफ के बारे में, उनकी जर्नी और जो स्ट्रगल उन्होंने अपने टाइम पे किया है उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं और आवाम तक, अपने दर्शकों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। यदि आज की मैं बात करूं तो आज हमारे साथ जम्मू कश्मीर की एक बहुत अच्छी Actress Madhuri Raina जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और अगर हम अचीवमेंट्स की बात करें तो काफ़ी नाम इन्होंने जम्मू कश्मीर के अंदर जो है वो कमाया है। राइजिंग स्टार ऑफ जम्मू की ये एक अवार्ड जो है वो इनको मिला है फॉर्मर जेएमसी मेयर चंद्रमोहन गुप्ता जी के द्वारा और कई सारे अवार्ड कई अलग अलग इवेंट्स में as a guest of honour जो है इनको इनवाइट किया जाता है। और अगर हम बात करें कई सारे प्रोजेक्ट इन्होंने किए हैं और अगर हम बात करें एक सॉन्ग आपने सुना होगा मुंडा पाँच सौ दे नोट वर्गा, उस सॉन्ग की मेन अगर फेम की हम बात करें तो वो भी माधुरी रैना जी हैं, हमारे साथ जुड़े हैं। आइए इनसे रूबरू कराते हैं और इनकी लाइफ के बारे में और इनकी जर्नी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका सच न्यूज़ नेटवर्क पर।
जी thank you so much.
Ma'am, मैं चाहूँगा सबसे पहले आप अपनी लाइफ के बारे में थोड़ा सा अपनी जर्नी के बारे में बताएं, लाइक कहाँ से एक्टिंग का जो दौर है वो शुरू हुआ, क्योंकि एक्टिंग तो आप कर ही रहे हैं, साथ में राइटिंग भी आप करते हैं, तो एक्टिंग का खास अगर मैं बात करूँ तो ये दौर कहाँ से शुरू हुआ, जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई आपकी?
जी, तब मैं कुछ तीन चार साल पहले सोच रही थी कि मैं स्टार्ट करती हूँ because मैं बैक स्टेज काफ़ी देर से काम कर रही थी। मैं एक्टिंग क्लासेस वगैरह देती थी अपने स्कूल के बच्चों को, मैं उनको सिखाती थी ऐसे नहीं ऐसा करते हैं।
जी।
तो मुझे लगता था कि मैं भी करूँगी। जब मैंने सोचा तो मैंने देखा मॉडल्स वगैरह तो काफ़ी ज़्यादा स्लिम ट्रिम होती हैं और काफ़ी अच्छी हाइट होती है इन सब की। तो मुझे लगा, मैंने कहा मेरी तो हाइट भी बहुत कम है, पता नहीं लोग मुझे पसंद करेंगे भी कि नहीं। तो उस टाइम पे मेरे कुछ एक दो फ्रेंड्स वगैरह थे, मेरे पेरेंट्स थे, तो उन्होंने मुझे कहा, कहते कि नहीं बच्चे कोशिश करके तो देखो, अगर आप आगे बढ़ोगे, अगर आप दिखाओगे लोगों को अपना टैलेंट तो क्या पता लोग पसंद भी करें। तो बस वो दौर चला, तो मैंने सोचा कि एक बार करके देखती हूँ। तो जब मैंने किया तो मेरा फर्स्ट सॉन्ग था शौकीन जट्टी, जो कि एक कवर सॉन्ग था। उस सॉन्ग के बाद मुझे जब लोगों ने इतना प्यार दिया और मैं उस नाम से जाने जाने लगी, लोगों ने मुझे शौकीन जट्टी कहना स्टार्ट कर दिया था। तो मुझे लगा नहीं, टैलेंट की कदर है, हाइट मैटर नहीं करती, अगर आप में टैलेंट है तो आपका टैलेंट मैटर करता है। तो उसके बाद मैं सॉन्ग्स करती चली गई, करती चली गई और आगे लोगों ने प्यार दिया बहुत ज़्यादा।
जी जी, आप मुझे एक चीज़ और बताइएगा, आपका नाम माधुरी रैना है, कितने लोग आपको ऐसे मिलते हैं जिन्होंने एज अ माधुरी दीक्षित करके आपको बुलाया हो?
काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे मिलते हैं because जो मेरे नए फ्रेंड्स भी बनते हैं ना कुछ, तो वो मुझे भी यही स्टार्टिंग में मैं उनको बताती हूँ कि मेरा नाम माधुरी है, तो कहते हैं दीक्षित, तो उस टाइम थोड़ा सा अच्छा फील भी होता है Because माधुरी एक यूनिक सा नेम है, तो आपको हर जगह नहीं मिलेगा।
जी।
आज तक मुझे भी अपने नाम की दूसरी लड़की नहीं मिली माधुरी दीक्षित के अलावा।
जी, जी। ओके। तो मैम बात करें एक्ट्रेस ऑफ द ईयर आपको एक अवार्ड मिला था 2020 में, उसके बारे में मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप दर्शकों के साथ शेयर करें।
हाँ जी, ये अवार्ड मुझे मिला था थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मिला था। तो ये टू थाउजेंड ट्वेंटी के टाइम मिला था मुझे, जब मुझे लगा नहीं था कि मैं इस अवार्ड के काबिल भी हूँ, क्योंकि मेरे साथ हिसाब से काफ़ी ज़्यादा लोग थे वहाँ पे।
जी।
तो जब उन्होंने नाम अनाउंस किया तो मुझे उस, उस टाइम खुद तो प्राउड फील हो रहा था कि हाँ, मतलब मेरा टैलेंट इतना है कि मुझे एक अवार्ड के लायक समझा इतने लोगों ने।
जी, जी।
जी।
तो मैम बात करें काफ़ी अलग-अलग जगह पे आप शूट करते हैं, वेब सीरीज़ में आप काम कर रहे हैं, शॉर्ट स्टोरीज़ में आप काम करते हैं, सॉन्ग्स में आप काम करते हैं। आपकी अब तक की जर्नी की अगर हम बात करें, कुछ चीज़ें होती हैं जो कहीं ना कहीं अनफॉरगेटेबल रहती हैं, जिसे हम कभी भूल नहीं सकते, और ऐसी कोई दो चीज़ें रहती हैं। एक ऐसा मोमेंट रहता है जिसको हम याद कर करके बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, और एक ऐसा मोमेंट होता है जब भी हम कभी याद करते हैं हम बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, कई बार तो हम रोना भी शुरू कर देते हैं। मैं चाहूँगा वो दो मोमेंट जो है वो ज़रूर आप शेयर करें।
जी, ऐसे दो मोमेंट्स मेरी लाइफ में रहे हैं। जब मैंने स्टार्टअप किया था तो मुझे आज भी याद है, मैं अपनी मम्मा के साथ निकली थी कि हाँ, मेरा कवर सॉन्ग से पहले जब मेरा स्टार्टअप था ना, जब मैंने खुद का प्रोजेक्ट, क्योंकि जो मैंने खुद का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था वो मेरा फर्स्ट कवर सॉन्ग था, बट उससे पहले जब मैंने काम किया था तो मुझे किसी ने कहा था कि मैम आपको सॉन्ग में हमने शूट करना है तो आपको सॉन्ग मिलेंगे ऐसे ऐसे।
जी। हम्म।
तो सारी तैयारियाँ हो गई। आई थिंक मैंने थर्टी फोर्टी के की शॉपिंग वगैरह भी, क्योंकि नया एक सॉन्ग के लिए मैं मतलब सेलेक्ट हुई थी, काफ़ी खुशी थी।
और कहीं ना कहीं उत्साहित भी होता है।
तो हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। तो मैं सब तैयार वगैरह हो गए तो मैं निकलने लगी, तो आगे से उनका फ़ोन आता है, कहते हैं कि हाँ बस हम पहुँच गए। देन वो फ़ोन आने के तीन चार घंटे हो गए। कुछ ना उनके पर्सनल इश्यूज़ के करके ना उन्होंने मुझे मतलब आधे रास्ते में ना, ना मुझे यहाँ का रखा ना वहाँ का, तो वो बंदे निकल गए।
ओके, मतलब आपको छोड़ के चले गए चाहे कैसा भी?
तो हाँ, छोड़ के भी नहीं, उन्होंने सिस्टम पता कि क्या उनका ऐसा था कि उन्होंने गाड़ी वगैरह कुछ भी खुद से नहीं खर्चा था। उनका ये था कि ये लड़की है तो इसको शौक है तो ये खुद कर लेगी, ऐसा सिस्टम था।
Okay, like they all depend on you.
हाँ, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने उस टाइम पे कहते हाँ हाँ हम पहुँच रहे हैं। मैं वहाँ पे, मैं हाईवे रोड पे थी, मैं वहाँ पे कोई साढ़े छः, छः बजे के करीब खड़ी हुई थी, रात के दस बज गए थे उस टाइम पे।
Oh my god.
तो मैं वहाँ हाईवे रोड पे खड़ी हूँ, मैंने मम्मा को भेज दिया ये कह के, मैंने वहाँ से ना ऑटो वगैरह किया, तो मम्मा, क्योंकि उस टाइम ना भैया यहाँ पे थे मेरे, ना पापा यहाँ पे थे, तो गाड़ी घर पे नहीं थी। तो मैंने मम्मा को बोला, मम्मा आप जाओ, वो कह रहे हैं कि यहीं पे होना है शूट, क्योंकि मम्मा को मैं चाहती नहीं थी एहसास हो कि, क्योंकि दो घंटे हो चुके थे।
Ji.
तो मम्मा कहते वो आ नहीं रहे। मैंने कहा मम्मा वो आगे वाली लोकेशन पे हैं, तो मैं वहाँ जाती हूँ, तो आप वेट मत करना, आप जाओ, अगर जब वहाँ से निकलना होगा तो हम तब आएंगे।
Okay.
तो उन्होंने वहाँ से मैंने मम्मा को भेजा तो उन्होंने वहाँ से फ़ोन नहीं उठाया। चार घंटे तक इतने लोग जान पहचान के थे जो निकल रहे थे वहाँ से, लोग मुझे पूछ रहे हैं आप यहाँ पे क्या कर रहे हो इतने अंधेरे में, और मैं उनको कह रही थी मैं रील्स बना रही हूँ, मैं टिकटॉक बना रही हूँ।
क्या कर रहे हो, क्यों खड़े हो? ओके।
उस टाइम मेरे को वो मेरे लाइफ का वैसा मोमेंट था कि मैंने सोचा था अब के बाद जब नाम करूँगी या काम करूँगी ना तो मेरा अपना नाम होगा, मैं खुद से काम करूँगी, किसी पर डिपेंड नहीं होंगी। और उसके बाद मैंने पहला सॉन्ग प्रोड्यूस किया था खुद का।
ओके।
उसके बाद मैंने काफ़ी लोगों को मौका दिया, पर मैंने ऐसा किसी के साथ नहीं किया।
ओके, तो वो जो लोग थे वो कहीं न कहीं वापस दोबारा आपसे मिले या कैसा क्या था?
जी। बिल्कुल, वो ही लोग वापस मुझसे एक ऐसे मोड़ पे मिले, रिसेंट कुछ एक एक डेढ़ मंथ पहले मिले, तो सामने से किसी ने मुझे उनसे मिलाया और वो बंदा वहाँ से आता है, जब वो मुझे सामने देखा ना उस इंसान ने, वो इंसान ऐसे ना शिवरिंग सा करने स्टार्ट हो गया। तो मुझे एटलीस्ट वो फील हुआ अंदर दिल, दिल में कि चलो मैंने इतना नाम तो बनाया, सामने वाला बंदा मुझे देख के कांप रहा है।
क्या बात है। जी, जी, बिल्कुल। अच्छा आपने अ, दिल्ली में भी शूट किया था, एक सॉन्ग था आपका मुंडा 500 दे नोट वर्गा जैसे स्टार्टिंग में भी मैंने बताया और शंकर साहनी जी उसमें थे, बॉलीवुड के एक बहुत अच्छे नामी एक आवाज़ हैं और बहुत अच्छा वो गाते भी हैं, म्यूज़िक डायरेक्टर भी हैं फ़िलहाल तो। तो उनके साथ आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
जी, उनके साथ भी मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। मैं दिल्ली में गई, वहाँ पे शूट किया और वहाँ पे भी जब हम शूट करने के लिए गए तो काफ़ी सारी मीडिया वहाँ पे भी थी एंड वहाँ पे शूट करने के बाद हमने मैंने अपना जम्मू कश्मीर नहीं छोड़ा। अगर मैंने दिल्ली में शूट किया, मैंने यहाँ पे भी शूट किया है, क्योंकि मैं चाहती थी कि दोनों चीज़ें इकट्ठे हम आगे बढ़ाएँ, ये नहीं कि मैं वहाँ का करके यहाँ छोड़ दूँ।
जी, जी। और वहाँ मैंने एक और चीज़ दे देखी जब दिल्ली में शूट चल रहा है, वहाँ आपके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं या कुछ भी हो रहा है, आप जम्मू कश्मीर को वहाँ पे बेसिकली बार-बार उसमें बोल रहे हैं कि रिप्रेज़ेंट कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जी। पता है बात ये होती है कि देखो हम जहाँ से मैं मुझे यहाँ से पहचान मिली है, अगर मैं यहाँ को ही छोड़ दूँगी तो मैं आगे कैसे बढ़ूँगी?
बिल्कुल।
क्योंकि जहाँ से हम जन्मे हैं, जब हमने उस मिट्टी को ही छोड़ दिया तो आगे हम जहाँ मर्ज़ी पहुँच जाए वहाँ से हमारी पहचान थोड़ी ना है। अब मैंने पंजाबी सॉन्ग्स जो भी किए हैं ना अभी तक, तो उनका भी ऐसा ही रहा कि मैं चाहे पूरा सॉन्ग वहाँ करती हूँ ना, बट उसका एक सीन लेने के लिए मैं जम्मू कश्मीर ज़रूर आती हूँ कि अपना जम्मू कश्मीर भी बीच में आना चाहिए।
जी, जी। मैम बात करें जैसे आपने कहा पंजाबी में बहुत सारा आपने काम किया है, हिंदी में काम किया है, डोगरी में किया है, तो पंजाबी में कुछ आप बताना चाहें या मैं चाहूँगा थोड़ा-सा कुछ पंजाबी में आप बोल के दिखाएँ।
जी। हाँ जी, हाँ जी। पंजाबी में ना अ, एक लड़का था नया-नया, उस टाइम उनको कभी किसी ने पहले मौका नहीं दिया था गाने का, तो मैंने उनको पहला चांस दिया था सॉन्ग का, तो वो मेरा सॉन्ग था लाडली जट्टी।
ओके।
तो उसके कुछ वर्ड्स ऐसे हैं, ਚੰਨ ਦੇ ਭੁਲੇਖੇ ਤੇਰੇ ਮੁਖ ਉੱਤੋਂ ਪੈਂਦੇ, ਕੋਹੀਨੂਰ ਹੀਰਾ ਤੈਨੂੰ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ।
ओके।
तो बहुत ही मतलब अच्छा फेमस हुआ ये सॉन्ग और पंजाब में इतना प्यार मिला इस सॉन्ग को।
और लोगों ने अपनी शादियों में डीजे पे हर जगह बजाया, तो मुझे खुशी हुई उस टाइम पे कि हाँ। और ये सॉन्ग ना मतलब पूरा हमने पंजाब में शूट किया था, बट इसका सिर्फ सिंग के लिए ना मैं जम्मू में आई थी।
जी।
हमारे बावे वाली माता का मंदिर है, उसके सामने गंडोला है, वहाँ पे इसके सिंग के लिए गए थे।
जी, जी।
और सिंगर ने मुझे कहा मैम आप बस यहाँ पे मतलब जम्मू से आप यहाँ पे आए पूरा सॉन्ग शूट करने, कहते हैं आपने सिंग के लिए मुझे जम्मू वापस क्यों बुलाया, आप मुझे बस इतना बताओ। मैंने कहा हमारी पहचान वहाँ से है तो हम वहाँ बुलाएंगे ही आपको, क्योंकि हम पे कर रहे हैं, आप आओ।
जी, जी। बिल्कुल। जी, जी। तो वैसे तो एक्टिंग तो बहुत अच्छी आप करते हैं, फ़िलहाल अभी आपने एक कुछ एक ही लाइन गाई लेकिन बहुत बाकमाल गाई है।
जी।
आप इसमें भी जा सकते हैं, सिंगिंग अगर आप करेंगे तो वो भी बहुत अच्छा, लोग आपको बहुत प्यार देंगे उसमें भी।
जी जी, मैंने अभी लिखा है, मैं सोच रही हूँ कि जल्दी ही मैं सिंग भी करूँगी बिकॉज़ लिखा है अभी, तो मैं आपको एक दो लाइन सुनाती हूँ उसकी।
जी, जी, बिल्कुल।
ਕੁੜੀ ਮੈਂ ਚੰਗੇ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਤੇ ਹੀ ਮਰਦੀ ਹਾਂ, ਬੜਾ ਕੁਛ ਲਿਖਿਆ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਅੱਜ ਗੱਲ ਦਿਲ ਦੀ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ।
क्या बात है।
जी।
अच्छा मैम, बात करें काफ़ी टाइम से अभी आई थिंक तीन से चार साल आपको हो चुके हैं इस फील्ड के अंदर और जम्मू कश्मीर के अंदर ख़ास देखा जाता है और जम्मू कश्मीर के जितने भी ऑलमोस्ट आर्टिस्ट हैं उनसे हम मिल चुके हैं और कहीं ना कहीं एक कॉमन प्रॉब्लम जो है उनसे हमें सुनने के लिए मिलती है।
जी।
उनका कहना होता है कि जम्मू कश्मीर के जो आर्टिस्ट हैं, जम्मू कश्मीर के जो कलाकार हैं, ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक यूनिटी जो होनी चाहिए वो कलाकारों में नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा लेग पुलिंग होती है, ग्रुपिज़्म बने हुए हैं, कुछ ग्रुप्स बने हुए हैं, हर कोई अपने अपने ग्रुप में है। अगर एक ग्रुप का इवेंट है तो दूसरे ग्रुप के लोग नहीं जाएंगे, पहले ग्रुप का है तो दूसरे ग्रुप के जो हैं वो लोग नहीं जाएंगे। आप इसको कैसे देखते हैं?
जी, मैं आपको बताती हूँ, जिसने कहा है ना तो उनके साथ ऐसा हुआ होगा, उन्होंने ये चीज़ एक्सपीरियंस की है, वो तब बोलते हैं। हुआ मेरे साथ भी ऐसा है, बट मैं ये नहीं कहूँगी किसी ने मेरी लेग पुलिंग की, बिकॉज़ ना अगर आपको कोई धक्का ना देना तो आपको संभल के खड़े होने का एक्सपीरियंस ना मिले, मेरा ये मानना है।
जी।
तो इसीलिए मुझे ये लगता है कि जिन लोगों ने बुरा किया है, जिन लोगों ने ये सब किया ना हमारे साथ कि हाँ हमें मतलब ऐसी ऐसी जगह पे छोड़ा होगा या ऐसी ऐसी जगह पे हमारे साथ बुरा किया होगा कि साथ नहीं दिया होगा, सपोर्ट नहीं किया होगा, तो उन लोगों की वजह से ही आज हम यहाँ पे खड़े हैं। और जहाँ तक बात रही इवेंट्स की, तो मैं आपको बताती हूँ, इवेंट्स का ये होता है कि हाँ सीरियसली यहाँ ग्रुप्स बने होते हैं कि ये वाली टीम आएगी, ये वाले नहीं आएंगे, वो उनका ग्रुप है, वैसा ही ऐसा चलता है।
बिल्कुल।
बट मैं फिर भी ना सबको सपोर्ट करती हूँ। अगर मुझे जैसे आप समझ लो कि किसी से मेरी नहीं बनती, साथ वाले से मेरी बनती है, तो उन्होंने मुझे इनवाइट किया, उनको भी इनवाइट किया, मैं फिर भी चली जाती हूँ कि नहीं अगले बंदे ने सपोर्ट के लिए बुलाया हमें, हम आर्टिस्ट हैं।
जी। जी, जी।
मेरा ये मानना है अगर आप आर्टिस्ट हो ना तो फर्स्ट प्रेफरेंस आप आर्टिस्ट को दो।
हमारा फ़र्ज़ बनता है।
आप ये मत सोचो कि वो दुश्मन है, वो अच्छा नहीं है, इसने मेरे साथ वहाँ पे गलत किया। आप ये सोचो कि हम आर्टिस्ट हैं, हमने दूसरे आर्टिस्ट को प्रमोट करना है।
जी, जी। कहीं न कहीं आपकी बातों से पता चलता है किस टाइप का एक्सपीरियंस है आपको और किस टाइप का लोगों के साथ आपका वैसे बिहेवियर है, इट्स वेरी अप्रिशिएबल.
जी। जी।
मैं चाहूँगा मैम अभी कौन से आपके प्रोजेक्ट जो है वो भी अपकमिंग है, जो हमारी जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए पैकेज, सरप्राइज पैकेज आपकी तरफ से आ रहा है?
जी, अभी बस हम दो चार दिनों में एक सॉन्ग रिलीज़ करने वाले हैं जिसका नाम है चेज़र और उसको गाया है मेरे छोटे ब्रदर शबाब ने।
ओके, मतलब टैलेंट पूरी फैमिली में है।
तो जल्दी आपके बीच आएगा वो सॉन्ग। हाँ जी, वो सॉन्ग मैंने खुद प्रोड्यूस किया है और वी डी आर डायरेक्टर है इसके।
ओके
और मैं चाहती हूँ कि बस जब ये सॉन्ग रिलीज़ हो तो अभी पहला सॉन्ग है शबाब का, तो मैं चाहती हूँ कि आगे सपोर्ट मिले, जैसे बाकी आर्टिस्ट को मिलता है वैसे उसको भी मिले। और मेरा सॉन्ग आ रहा है जल्दी, जो कि डायरेक्ट किया है सूरज ने और जिसके डी ओ पी हैं आर डी कैली जी, पंजाब से हैं, ये पूरी टीम हमारी चंडीगढ़ की है और सिंगर हैं इसके करण।
ओके
और पूरा शूट ये हुआ है हमारे जम्मू कश्मीर में। तो कश्मीर की शूटिंग है तो आपको कश्मीर देखने को मिलेगा, वो भी सर्दियों वाला।
ओके
तो उम्मीद रहेगी कि आप ऐसे ही प्यार दें, बिकॉज़ बहुत देर बाद मैं अपना सॉन्ग ला रही हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैंने काम नहीं किया बिकॉज़ बीमार रही, बहुत सारे रीजंस थे उस वजह से।
जी जी बिल्कुल, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ मैम। आ, मैं लास्ट में जानना चाहूँगा, जम्मू कश्मीर की आवाम आपको देख रही है, वो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, आपके प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट जो आपने किए हैं उसके बारे में जानना चाहते हैं, जहाँ आपके जो सॉन्ग्स हैं वो सुनना चाहते हैं, जो आपने काम किया है वो देखना चाहते हैं, तो किस प्लेटफॉर्म्स पे वो देख सकते हैं? मैं चाहूँगा थोड़ा सा वो भी आप बताएं।
जी, सबसे पहले तो आप सबको मैं अपना यूट्यूब चैनल बता दूं, एम आर प्रोडक्शन करके है। आप माधुरी रैना सर्च करेंगे तब भी आप में मिल जाएगा। वहाँ पे सामने मेरी डीपी लगी होगी बहुत ही क्यूट सी। सो आप सबने जाके पहले तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना है, बाकी आप माधुरी रैना सर्च कर सकते हैं, आपको जितने भी मेरे सॉन्ग्स होंगे वहाँ पे मिल जाएंगे। और इंस्टाग्राम पे I am Madhuri Raina करके मेरी आईडी है, तो आप वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं और आपको वहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाएंगी।
जी जी बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ जम्मू कश्मीर के एक बेहतरीन आर्टिस्ट और सॉन्ग राइटर और फ़िलहाल अपकमिंग सिंगर भी हम कह सकते हैं, क्योंकि बहुत जल्दी ये प्लान कर रहे हैं गाना भी गाने का। तो ज़रूर आप जम्मू कश्मीर की बेटी हैं, आप ज़रूर सपोर्ट करें और कहीं ना कहीं जितना हमारे जम्मू कश्मीर के आर्टिस्ट कलाकार आगे बढ़ेंगे उतना ही जम्मू कश्मीर का नाम जो है वो रोशन होगा। फ़िलहाल ये एपिसोड आपको कैसा लगा, आप अपनी राय जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखिएगा। और फर्दर अगर आप चाहते हैं आप के जो फेवरेट आर्टिस्ट हैं या फेवरेट आवाज़ है जिनसे आप रूबरू होना चाहते हैं, आप उनका नाम जो है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपसे उनको रूबरू कराने की। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़ रहे हैं आप सच न्यूज़ नेटवर्क के साथ। नमस्कार।